पेट्रॉल पंप पर मिलावट की शिकाइदें आप बात हो गई है एक ताजा मामला दिल्ली का है जहां पर गुराडी में स्थित पंप पर तेल में मिलावट की ख़बर सामने आई पानी निकल रहा है पोईल हाई नीज के अंदर इंजन का भी खर्चा भरें उसके बाल नुक्सान ही नुक्सान ने जब लोगों को लगा कि इस पेट्रॉल पंप से जो पेट्रॉल डलवाया जा रहा है उसने पानी की मिलावट है उनके वाहन बंद हो रहे हैं तो लोग एकठे होका पेट्रॉल पंप पर पहुंचे और वहां पर हंगामा शुरू कर दिया जब इस बारे में पोलिस को जामक और यहां से चल गया कुछ दूरी पर ही जाने के बाद उसकी बाइक बंद हो गई वो उसको मेकनिक के पास ले गया तो जहां उसने टंकी से फ्यूल पाइप को निकाल कर चेक दिया तो पानी निकल ने रहा है तो यह पानी के मिक्स है उसने वापस आकर पेट्रॉल पंप की मनेजर से शिकायत की तो उल्टा उससे बद सलूकी की गए फिर उसने सौन नंबर पर डायल कर पुलिस को उसकी जान करे तो इसको कही बाद फॉन किया जब पुलिस छे साथ पाद फॉन करने के बाद तब यहां पहुंची है जब दूसरे बाहन चालकों को भी पता चला कि पट्रॉल पंप में पानी है तो उन्होंने पट्रॉल मंपर हंगा मतर करें जब पानी ही पानी निकल रहा था पैट्रॉल मैंनी अब यह बताया जाए अगाद पानी उसमें डाल दिया जाएगा तो इंजन बचेगा कि आदमी बचेगा कहीं भी खड़ी हो जाएगी कुछ भी होएगी इंजन बनवाता ही रहेगा वो इस वोंगामे में जब एक शक्स से बात के गई तो उन्हें बताया वो पैट्रॉल डलवाने आया था लेकिन बच गया उन्होंने कहा कि इस प्त्रोल पॉं पर अक्तल सर विलावड़ की शिकायते मिलती हैं फेर मैं यहां पर कैता है कि मैं 300 रूपे का पेटरोल डलवाया और मेरी गारी इस्टार्ट नहीं much मैंनेजर्ण से कम्पलेंट किया कि ऐसा क्यों वह जो क्याता है लुवर। पेट्रोल बेजती है तो हम क्या करें है और सुमेच वो उख़र ना वो उख़र तो उसकी विए पढ़िंग फिलहाल पुलिस इस पूरे मांने की जाउच का रहा हुआ देश और अपने प्रदेश की अन्या ख़बरों के लिए A&P News YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना गूलें